हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। आज इस वीडियो में आपको हम pearl beaded round bag बनाना सिखाएंगे, जिसमें हम फ्लैग भी बनाएंगे और कुछ नीचे हैंगिंग्स भी लटकाएंगे। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इससे हमें बहुत सपोर्ट मिलता है और नए नए वीडियोस के आइडियाज़ भी मिलते हैं। मैंने 8 mm के crystal लिए हैं और 0.5 mm की ट्रांसपेरेंट वायर ली है और मैंने वायर में 6 crystal डाल के जो सिक्स्थ वाला crystal है उसमें से हमने क्रिस क्रॉस करा दिया, तो इस तरह का हमारा एक सर्कल बन जाएगा। और फिर से हमें 5 crystal डालने हैं और फिफ्थ crystal में से हमें इसको क्रिस क्रॉस कराना है। तो ऐसे हमारे दो सर्कल रेडी हो जाएंगे 6 crystal के। दो सर्कल रेडी हो गए तो उसके बराबर वाले crystal में से हमें अपनी राइट वायर को निकालना है और निकालने के बाद लेफ्ट वायर में हमें 4 crystal डालने हैं, क्योंकि हम 6 crystal का एक फ्लावर बना रहे हैं। 2 हमारे पास ऑलरेडी हैं, 4 crystal डालेंगे और फोर्थ में से हम इसको क्रिस क्रॉस करा देंगे। फिर से बराबर वाले crystal में से वायर को निकालना है और पूरा प्रोसेस करना है हमें, और ऐसे हम लास्ट तक आ जाएंगे। लास्ट में आने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा और हमारे 5 फ्लावर रेडी हैं। 6 फ्लावर में वी शेप है, तो यहाँ पे हमें 2 crystal में से वायर को निकालना है। दो में से निकालने के बाद कुछ ऐसा लगेगा और फिर लेफ्ट वाली वायर में 3 crystal डालने हैं, क्योंकि 3 crystal हमारे पास ऑलरेडी हो चुके हैं और थर्ड crystal में से हमें इसको क्रिस क्रॉस कराना है और ये हमारा पूरा सर्कल बनकर रेडी हो गया है। इसके ऊपर एक नेक्स्ट सर्कल बनाते हैं, उसके लिए बराबर वाले crystal में से वायर को निकालना है और हमें 4 crystal डालने हैं लेफ्ट वाली वायर में और फोर्थ वाले crystal में से हमें इसको क्रिस क्रॉस करा देना है। अब इसके बराबर वाले crystal में से वायर को निकालेंगे, केवल एक crystal में से वायर को निकालना है और इसके बाद हमें इसमें 3 crystal डालने हैं लेफ्ट वाले वायर में और थर्ड crystal में से हमें इसको क्रिस क्रॉस करा देना है। हमारे वीडियोस में आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स भी मिलेंगे, तो नई टिप्स एंड ट्रिक्स को जानने के लिए हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाद हमारे बराबर वाले crystal में से वायर को निकालना है और हमें 3 crystal डालने हैं और थर्ड crystal में से हमें क्रिस क्रॉस करा देना है। ये हमारा ऐसे बन जाएगा। अब यहाँ पे वी शेप आ गई है, तो हमें बराबर के 2 crystal में से वायर को निकालना है। एक तो इसमें से निकाल लिया, अब इसके बराबर वाले इस वाले से इस वाले crystal में से भी वायर को निकालना है, क्योंकि यहाँ पे हमारी वी शेप आ गई है तो हमें 2 crystal में से वायर को निकालना होता है। निकालने के बाद जो लेफ्ट वाली वायर है उसमें हम 3 crystal डालेंगे और थर्ड crystal में से हम क्रिस क्रॉस करा देंगे। तो ये हमारा कुछ ऐसे बन जाएगा। अब यहाँ पे फ्लैट आ गया है, फ्लैट आ गया है तो यहाँ पे हमें केवल एक crystal में से वायर को निकालना है और जब वी शेप आ जाएगा तब हमें 2 crystal में से वायर को निकालना है और crystal हमेशा 3 ही डालने हैं और थर्ड crystal में से हमेशा क्रिस क्रॉस कराना है।
यहाँ पे देखिए फिर से वी शेप आ गया, तो यहाँ पे फिर से दो crystal में से वायर को निकालना है और ये दूसरे से में भी निकाल लेना है और तीन crystal डाल के फिर से थर्ड crystal में से हमें क्रिस क्रॉस करा देना है। ये प्रोसेस याद रखना है हमें। पूरा सर्कल करने के बाद हम लास्ट में आ गए। लास्ट में फिर से हमारा वी शेप आ गया, तो यहाँ से दो crystal में से वायर को निकालना है और उसके बाद हमें केवल दो crystal डालने हैं वायर में। बनने के बाद लेफ्ट वाली वायर में दो crystal डालने हैं और सेकंड crystal में से हमें क्रिस क्रॉस कराना है। तो अभी हमारा कुछ ऐसा बनेगा। आगे बनाने से पहले एक बार इसको चेक कर लेते हैं। हमारा फाइव crystal का एक सर्कल बना, फिर एक सिक्स crystal का एक सर्कल बना, फिर से एक वाइट फाइव crystal का सर्कल बना और एक सिक्स crystal का सर्कल बना। उसके बाद हम एक और चेक करेंगे, सबके ऊपर ऐसे दो दो crystal होने चाहिए। ये हमें चेक कर लेना है, अगर ये शेप गड़बड़ हो गई तो आगे का पूरा बैग हमारा गड़बड़ ही बनेगा, तो इसको रीचेक कर लेना है। इसके बाद हम इसके ऊपर का सर्कल बनाते हैं। उसके लिए हमने तीन crystal लिए और थर्ड crystal में से क्रिस क्रॉस करा लिया, तो ऐसे हमारा फोर पर्ल्स फोर crystal का एक सर्कल बन जाएगा। फिर इसके बराबर वाले crystal में से वायर को निकालना और इस बार हमें दो crystal लेने हैं और सेकंड वाले crystal में से हमें क्रिस क्रॉस करा लेना है, क्योंकि दो हमारे पास ऑलरेडी हो गए थे, तो दो हमने लिए और सेकंड वाले में से हमने इसको क्रिस क्रॉस करा लिया। तो ऐसे हमें ये पूरा सर्कल रेडी करना है। इसके बराबर वाले crystal में से फिर से वायर को निकालना है और फिर से दो crystal लेके सेकंड वाले crystal में से क्रिस क्रॉस कराना है। ऐसे हमें पूरा सर्कल कंप्लीट करना है। एक बार और करके दिखा देती हूँ मैं आपको, जिससे कंफ्यूजन ना हो। ऐसे हमें पूरा सर्कल कंप्लीट करना है। अब हम ये लास्ट में आ गए। लास्ट में हमें दो crystal में से वायर को निकालना है। बराबर वाले दो crystal में से वायर को निकालने के बाद अब हमें एक crystal डालना है, क्योंकि तीन हमारे पास ऑलरेडी हैं और हम चार crystal का बना रहे थे, तो तीन ऑलरेडी हैं, तो एक में से हमें इसको क्रिस क्रॉस कराना है और ये हमारा पूरा सर्कल रेडी हो जाएगा। अब इसके ऊपर हमें एक सर्कल और बनाना है। उसके लिए हम चार crystal लेंगे और फोर्थ में से क्रिस क्रॉस करा लेंगे। ये ऊपर वाला जो सर्कल बना रहे हैं हम, ये पांच crystal का सर्कल बना रहे हैं। फिर इसके बराबर वाले crystal में से वायर को निकाल लेंगे और लेफ्ट वाली वायर में हमें तीन crystal लेने हैं, क्योंकि दो हमारे पास ऑलरेडी हैं। तीन crystal डालेंगे और थर्ड crystal में से हम इसको क्रिस क्रॉस करा देंगे। ऐसे हमें पूरा सर्कल कंप्लीट करना है और लास्ट में आ जाएंगे हम। लास्ट में हमें एक crystal में से नहीं निकालना, हमें दो crystal में से वायर को निकालना है और फिर दो crystal डालने हैं और सेकंड वाले crystal में से क्रिस क्रॉस कराना है। जैसे हमने पहले वाले सर्कल में किया था ना, सेम वैसे ही करना है लास्ट में। अब हमें इसके ऊपर की वाइट पर्ल्स बनाने हैं। इस वाइट पर्ल्स के लिए मैंने सिक्स एम एम के पर्ल्स लिए हैं। ये ऐसे हमें दो लाइन बनानी है, तो मैंने सिक्स एम एम के पर्ल्स लिए। अब हमें लेफ्ट वाली वायर में तीन पर्ल्स डालने हैं और थर्ड pearl, pearl में से हमें क्रिस क्रॉस करा देना है। करने के बाद फिर हमें बराबर वाले crystal में से वायर को निकालना है और दो pearl डालने हैं, सेकंड वाले pearl में से क्रिस क्रॉस कराना है।
ऐसे हमें पूरा सर्कल रेडी करना है, जैसे हमने पहले किया था सेम वैसे ही प्रोसेस से पूरा सर्कल रेडी करना है। अब लास्ट में आ जाते हैं हम, यहाँ पे हमारी वायर भी ख़त्म हो रही है, तो वायर को जो राइट वाली वायर है उसको एक crystal और एक pearl में दोनों में से निकालना है और फिर राइट वाली वायर में एक pearl डाल के नोट टाई लगा लेनी है। ये नोट टाई कम से कम दो या तीन होनी चाहिए और अपनी वायर इतनी छोड़नी चाहिए कि हम दोनों तरफ से अच्छे से खींच सकें उसको, हमारा हाथ फिसले नहीं, अच्छे से खींच सकें। तो ये थी हमारी आज की टिप। दो से तीन नोट हमें लगानी है और एक्स्ट्रा वायर को जो उसके बराबर वाले पर्ल्स या सर्कल्स होते हैं उनमें से हमें निकाल लेना है। उसके बाद ही उसको हमें कट करना है, इससे नोट खुलने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो ये मैंने एक्स्ट्रा वायर pearl में से निकाल ली है और मैं इसको कट कर लेती हूँ। अब हमें एक नई वायर लेनी है और किसी भी एक pearl में हमें डाल देनी है और फिर से अपना वही प्रोसेस शुरू करना है जैसे हमने पहली लाइन बनाई थी, सेम उसी प्रोसेस से एक और लाइन हमें बना लेनी है। ऐसे हमें दो पीस रेडी करने हैं। दो पीस रेडी करने के बाद इन दो पीस को हम आपस में ज्वाइन करना सीखेंगे। एक्स्ट्रा वायर को हमें कट नहीं करना है। इन दो पीस को हम ज्वाइन करना नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। नेक्स्ट वीडियो का लिंक वीडियो की एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा और नेक्स्ट वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में भी दे दूंगी। Thank you for watching. Radhe Radhe.